Algo trading आज के समय में एक ऐसा शब्द जिसको हर कोई इस्तेमाल करना चाहता अपनी ट्रेडिंग जर्नी में। सबको लगता है algorithmic trading की दुनिया इतनी गजब है कि बस आप लोगों को आलू डालो तो सोना निकलेगा। Basically what I am trying to say is, काफ़ी लोगों को लगता है कि एक ऐसी मशीन आ चुकी है मार्केट में जहां पर कि आप बस उसको बोलो कि मुझे इस तरह के स्ट्रैडल बेचने, स्ट्रैंगल बेचने, कॉन्डोर्स बनाने, जो भी करना है वो ऑटोमेटिकली कर लेगा और आप बढ़िया बाली में मज़े कर सकते हो, चिल कर सकते हो, वेकेशन बना सकते हो। लेकिन कैसा रहेगा अगर मैं कहूँ कि इसका भी एक dark side है? दोस्तों आज मैं आप लोगों को algorithmic trading का एक dark side जो आप लोगों के साथ भी एक बहुत बड़ी दुर्घटना हो सकती है वो बताने वाला हूँ। जी हाँ, एक ऐसी दुर्घटना जिससे कि आप सभी अपने डीमैट में जो हार्ड अर्न्ड मनी आपने रखा हुआ है वो सारा का सारा नुकसान कर सकते हो। जी हाँ, अगर आपने एक लाख रुपए रखा हुआ है, दस करोड़ रुपए रखा है, आप सारे के सारे गंवा सकते हो। तो इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखेगा बिकॉज बहुत ही एक्साइटिंग नॉलेज यहाँ पर मैं आपको देने वाला हूँ। तो सबसे पहले आपने एक शब्द सुना होगा, आजकल बाजार में हर कोई बात करता है, चाहे ब्रोकर हो, इन्फ्लुएंसर हो, ट्रेडर हो, TWITTER हो, कहीं पर भी हो, इस वर्ड का वर्ड का बहुत ज़्यादा यूज़ होता है और वो है API, एप्लीकेशन प्रोग्रामिंग इंटरफेस। आपने कभी सोचा ही एग्जैक्टली होता क्या है? काफ़ी सारे ब्रोकर्स बोलते हैं कि हमारे पास एपीआई इंटीग्रेशन है, काफ़ी सारे लोग बोलते हैं एपीआई इंटीग्रेशन है। कुछ नहीं, एपीआई क्या करता है, कनेक्शन बना देता है, एक ऑनलाइन कनेक्शन बना देता है डेटा प्रोवाइडर और एंड यूजर के बीच में। सो बेसिकली फाइनेंशियल मार्केट की अगर मैं बात करूं तो एल्गोरिथमिक्स मॉडल्स जब बनते हैं, जैसे कि आप अपना एल्गो जब बनाते हो, तो ये एपीआई एक बहुत ही अहम भूमिका निभाता है specifically on the broker platform. अब ये जो एपीआई होता है ना, इसके अलग-अलग तरीके होते हैं, लेकिन आज हम जिस चीज़ को एड्रेस करने वाले हैं उसको कहते हैं मार्केट डेटा ड्रिवन। अब मार्केट डेटा ड्रिवन कैसे होगा? लेट्स टेक एन एग्जाम्पल. आप अपना एक एल्गो सिस्टम बनाना चाहते हो, आप अपना ट्रेड करना चाहते हो, तो आपने कुछ ऐसा पैटर्न बनाया कि यार प्रीवियस वीक के हाई के ऊपर अगर स्टॉक 10-15 मिनट ऊपर रहता है इतने एक्स वाई जेड वॉल्यूम के साथ तो मैं अपना ट्रेड लूंगा, या फिर अगर आठ दिन पहले की क्लोजिंग के नीचे मुझे क्लोज मिलता है तो मैं ये ट्रेड लूंगा। तो बेसिकली आप अपना लॉजिक बनाते हो मार्केट के डेटा के बेसिस पे। It could be high, it could be low, it could be close, it could be open, it could be anything. तो ये आप मार्केट डेटा बेस्ड एपीआई की अगर बात करते हैं तो आज के समय में आपने बहुत सुना होगा, काफ़ी सारी कंपनीज हैं, काफ़ी सारे लोग हैं जो पाइथन में अपना एल्गो बना रहे हैं, कुछ ऐसी वेबसाइट्स हैं जो आपको लुभाने की कोशिश करते थे कि बुलाती है पर जाने का नहीं है, स्त्री का डायलॉग जो है ना, तो ऐसे काफ़ी लुभाएंगी कि आप इधर आइए। तो इनका एक सिंपल सा रहता है, आप इनको एल्गो की देते हो, मतलब अपना एपीआई का की देते हो जो आपको ब्रोकर प्रोवाइड करता है, और वो बेसिकली उसके बेसिस पे एक ब्रिज बन जाता है और आपको हेल्प आउट करने की कोशिश करते हैं आपके ट्रेड एग्जीक्यूशन करने के लिए बेस्ड ऑन योर लॉजिक। लेकिन अब यहाँ पर एक कैच है। बाय द वे वीडियो अभी तक लाइक नहीं किया तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, और एल्गो पे और वीडियोस चाहिए तो कमेंट में एल्गो लिखिएगा, जितने ज़्यादा वीडियोस होंगे, बिकॉज इस तरह के वीडियोस ना गाइस आपको इंटरनेट पे कहीं नहीं मिलेंगे, क्योंकि इतने डेप्थ में कोई नहीं जा रहा। तो मेक श्योर एनकरेजमेंट के लिए ये चीज़ ज़रूर कीजिएगा। तो देखिए एज्यूम करते हैं आप एक रिटेल बंदे हो, आपने अपना एक सिस्टम बनाया। आपने क्या सिस्टम बनाया कि यार मैं ऑप्शन सेलिंग करूंगा, जब भी 20 डे मूविंग एवरेज के नीचे पर्टिकुलर स्ट्राइक प्राइस चले जाता है तो मैं यहाँ पर बेचूंगा, ठीक है। अब आप एक ऐसे व्यक्ति हो जिसको टेक्नोलॉजी का ज़्यादा कुछ पता नहीं है, बिकॉज यार देखो 80, 90, 100%, 95% लोग ऐसे हैं, 80 टू 95% लोग जिनको सही में उतनी लेवल की कोडिंग नहीं आती है, तो they are always dependent on a third party कि भैया आप बना दो, हमको तो बस लॉजिक पता है, आप बना दो इस चीज़ पे। तो लेट्स टेक एन एग्जाम्पल कि आपने एक सिस्टम बनाया ऐसे 20 डे मूविंग एवरेज के ऊपर नीचे हो गया तो मेरे को ये ऑप्शन भेज देना, ठीक है। और आप अब क्या करते हो, आप अपने डेवलपर को अपने एपीआई की देते हो, बोले भैया तू बना के दे यार हमको एक बढ़िया सा ऐसा सिस्टम बना दे, ये ये मेरा लॉजिक है। अब एग्जाम्पल लेते हैं कि आप सोच रहे हो कि वो जो आपका डेवलपर है, लेट्स से डेवलपर्स भी आजकल काफ़ी सारी कंपनीज बना के रहती हैं, तो कभी फ्रंट फेस पे बहुत सारे डेवलपर्स आते नहीं, वो बता देंगे एक्स वाई जेड एंटिटी हैदराबाद में establish, X Y Z entity है मुंबई में एस्टैब्लिश, तो आपको लगेगा कि यार मैं तो सही बंदे के पास जा रहा हूँ। लेकिन अब कभी सोचिए उस बंदे की नीयत में अगर खोट हो तो, मतलब ऑब्वियसली कोई आके तो आपको बताएगा नहीं कि यार मेरे नीयत के अंदर खोट है, बट जस्ट इमेजिन हो सकता है भैया कलयुग का ज़माना है, किसी के दिमाग में कुछ भी हो सकता है। तो मान लीजिए उसकी नीयत में अगर खोट रहेगा तो वो आपके अकाउंट से पैसे निकाल सकता है। कैसे? बाय द वे एक नटशेल में अगर आप समझिए, जब भी आप अपनी एपीआई की किसी के साथ शेयर करते हैं तो एक तरीके से ये वही इक्विवेलेंट हो गया जो वो ओटीपी आता है ना, आप जब कोई ट्रांजैक्शन करते हो तो ओटीपी आता है, आप ओटीपी किसी को देते हो, तो जैसे आधार कहीं पे लिंक करते हो तो ओटीपी देना रहता है। तो ये एक तरीके से एपीआई की मतलब आपने दे दो, आपने दे दिया है अपना ओटीपी दे दिया। अब ये क्या करता है, ये डेवलपर एक दिन ऐसे कोड करते करते इसको समझ में आता है, बिकॉज देखिए वो आपसे वार्तालाप जब करेगा तो कहीं ना कहीं इसको रफ आइडिया लग ही जाएगा। उसको पता है कि एक ऑप्शन बेचने में 1.2 1.5 लाख रुपीस तक का एक अपना सेलिंग पर लॉट लगता है, तो इस चक्कर में वो एक अंदाज़ा निकाल देगा कि भैया जो एल्गो बना रहे हैं वो 50, 100, 200 लॉट्स के लिए बना रहे हैं, तो इनटू मल्टीप्लाई करके वो कैलकुलेट कर लेगा कि आपके अकाउंट में कितना पैसा होगा। ये मतलब कॉमन सेंस है यार, वो जब आप दोगे उसको कि इस तरह की लिक्विडिटी में इस तरह से क्रंच तो नहीं आएगा, इस तरह से स्मूथ एग्जीक्यूशन हो जाना चाहिए, सारी चीज़ें बता दी। अब उस डेवलपर को खाली एक कोड लिखना है जिससे वो आपके अकाउंट के पैसे गायब कर सकता है। कैसे? एक सिंपल सा, थोड़ा लॉजिकली इसको चीज़ को सोचना।
मान लेते हैं निफ्टी एग्जाम्पल ले रहे हैं 17,500 के आसपास है, ठीक है। अब अगर मैं जाता हूँ 15,000 के ऑप्शन में तो वो तो डीप इन द मनी हो गया, 14,000 के ऑप्शन में डीप इन द मनी। अब हम सबको पता है कि इन ऑप्शंस में ना लिक्विडिटी नहीं रहती। आपको अगर विश्वास नहीं हो तो आज जाओ अपने ब्रोकर के साथ जाके देखो कि एग्जैक्टली वहां पर कोई लिक्विडिटी नहीं होती है। तो आप जाके यहाँ पर आप चेकआउट करते हो और आपका जो डेवलपर होता है वो क्या बोलता है कि लिक्विडिटी नहीं है तो इधर से ही इस बंदे को फंसाऊंगा। वो बस एक कोड ऊपर नीचे लिख देता है, जिससे अब क्या होगा कि ये जो 14,000 के ऑप्शन है यहाँ पर आपकी सेलिंग एग्जीक्यूट हो जाती है। और ये पूरी की पूरी सेलिंग कौन एब्जॉर्ब कर रहा है? एब्जॉर्ब कर रहा है आपका कोडर। जिन लोगों को नहीं पता, जो deep in the money options होते हैं उनकी केवल इंट्रिंसिक वैल्यू मेनली होती है, मतलब उनकी सिर्फ मेन वैल्यू होती है, टाइम वैल्यू वैल्यू कुछ भी नहीं होती है। जिस तरह मार्केट घूमेगा वो उस तरह से घूमते हैं। अब बंदे ने मान लो वेनसडे के दिन अपना कैलकुलेशन लगा लिया कि निफ्टी इससे नीचे तो जाने नहीं वाली है, उसको पता है आपके अकाउंट में क्या एक गलत कोड लिखा है, आपके इधर एग्जीक्यूट हो गया है, आपके अकाउंट से तो वो लॉस हो गया लेट्स से 2.5-3 लाख रुपए, लेकिन उसका अगर वो एक्सपायर भी हो गया ऑप्शन बिकॉज वो डीप इन द मनी है, तो उसको एक्सचेंज से उतने पैसे तो मिलने ही हैं। बेसिकली क्या हो रहा है पता है, उसने आपकी मजबूरी का फ़ायदा उठाया। अब इसमें दो पॉसिबिलिटी है, आप बोलोगे रेगुलेटर के पास जाके कि यार मेरे को साथ ठगा ठग दिया, मेरे को मेरे डेवलपर ने लूट लिया एंड ऑल। कोई रेगुलेशन नहीं है दोस्त, रेगुलेटर ने कोई इस तरह का रेगुलेशन नहीं लगाया है जिससे कि ये चीज़ आपको गवर्न करी जा सके। और डेवलपर को बस एक गलत कोड लिखना है एक बार के लिए, और वो तो बोल देगा यार कुछ एरर हो गया या कुछ भी हो गया, आपको भी लगेगा कि एरर होगा। मान लो आपके अकाउंट से 2.5 लाख रुपए गए हैं, अब इसको मल्टीप्लाई कर दो उस डेवलपर के पास अगर ऐसे हर महीने 100 लोग आते होंगे तो कितने हो गए, 2.5 लाख इंटू 100। वो बैठे बैठे अरबों पैसे कमा रहा है दोस्त। तो इसका सोल्यूशन क्या हो सकता है? सबसे पहली चीज, आपका जो मेन अकाउंट है, मेन अकाउंट के एपीआई कीज एक बार में मत दीजिए। लेट्स टेक एन एग्जांपल, आपके मेन अकाउंट में 2 करोड़ रुपीस है जिसके बेसिस पे आप एल्गो रन करना चाहते हो। अरे भाई पहले टेस्टिंग फेज के लिए आप 2-3 लाख रुपए डाल के 1-2 लॉट के साथ उस बेसिस पे बिल्डअप कीजिए, उसका एपीआई की शेयर कीजिए अगर करना ही है। दूसरी चीज़ है, मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि यार आप अपना ड्यू डिलिजेंस प्रॉपरली कीजिए, बिकॉज ये इतना आसान भी नहीं है इस दुनिया में कि भाई बस गए अपन एक डेवलपर ढूंढ लिया, उसने अपना एल्गो बना लिया, बढ़िया पैसे के पैसे बनेंगे, आपको पता भी नहीं चलेगा कुछ गलत कोड से ये चीज़ें होंगी। और तीसरी चीज़, काफ़ी सारी वेबसाइट्स है, काफ़ी पॉपुलर वेबसाइट्स है, अभी सेबी का भी एक रेगुलेशन आया था किसी पर्टिकुलर वेबसाइट को लेके, तो मैंने देखा है काफ़ी सारे लोग अपने एपीआई कीज़ ओपनली वहाँ पर फ्लोट करते हैं, ये चीज़ मत कीजिए। चौथी चीज़ है, थोड़ा बहुत टेक्निकल नॉलेज आप बढ़ाइए। देखिए अगर आप एल्गो की तरफ जा रहे हो और आपको बिल्कुल भी नॉलेज नहीं है तो कब आपको कौन ठग देगा आपको नहीं पता लगेगा, तो, तो हल्का फुल्का टेक्निकल नॉलेज बढ़ाइए।
बाय द वे, इस टॉपिक को सजेस्ट किया था हमारे मित्र Angad bhai ने। Angad bhai ने एक ट्वीट भी लिखा था जहाँ पर एक पुकार दी थी कि अगर अभिषेक भाई इस पे वीडियो बनाए तो बहुत अच्छा रहेगा। तो ये जो पूरा कंसेप्ट आइडिया है, मैं उसका ड्यू श्रेय Angad bhai को देना चाहूँगा कि वो भी चाहते हैं लोग अवेयर हों, और इसीलिए भी मैंने ये वीडियो बनाया। बट इससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये था कि आप लोगों को अवेयर किया जाए। दोस्तों, इसको जितना हो सके अपने दोस्तों के साथ शेयर करो, लाइक करो, ताकि ये बाकी लोगों तक भी पहुंचे जो लोग एल्गो को लेके सोचते कि भैया बस आलू डाला सोना निकलेगा, वैसा नहीं है। और अपने आप को सतर्क रहिए, तभी जाके आप लॉन्ग रन में अच्छा पैसा और वेल्थ बना सकते हैं। Till then, keep learning, keep growing, keep investing and keep trading.